हेलो व्रिवन वेल्कम यू ओल इट लोके सर अल्लिम्टेड स्टडी जोन इसके पहले हमने यूनिट डामेंशन में आपको यह करवा दिया था कि किस तरीके से हम किसी गिवन फिजिकल क्वांटिटी के लिए यूनिट कनवर्ट करते हैं और उसका डामेंशन फॉर्मूला बन आज का कंसेप्ट है आज की क्लास है टॉपिक डालिए हूमोजीनिटी प्रिंसपल जी सर आज की क्लास में हम डिसकस करेंगे हूमोजीनिटी प्रिंसपल ठीक क्लियर यस सर तो हूमोजीनिटी प्रिंसपल क्या कहता है पढ़िए बटा इप दैमेंशन बिल्कुल सही यह जो बात यहां पे लिखी हुई है मतलब mathematically dimensions of the left hand side of the equation equal to dimension of the right hand side of the equation clear? अब इसको आप मेरे सब्दों में समझेए पहली चीज होमोजीनिटी प्रिंसपल के बारे में बात यह है लिखो only the quantity with equal dimensions may be added और subtracted together बोले यह लाइन समझ में आई? Yes only the quantities with equal dimensions may be added और subtracted मतलब जैसे आपके पास कोई quantity है जिसकी dimension length की है तो length में आप kilogram add नहीं कर सकते हो क्योंकि different dimension है sorry kilogram की dimension M चलेगी so L में L ही add होगा clear? Yes sir यह length में length ही minus होगा same type of quantity को ही add कर सकते होगी इसलिए उनकी dimensions भी क्या होगी? same होगी clear same होगी और यह जी जो Yes sir clear कि L है और L square यह भी add नहीं हो पाएंगे क्योंकि यहाँ पर length की dimension 1 है और यहाँ पर length की dimension 2 है 2 है मैंने बताया था dimension का मतलब power हाँ तो यहाँ पर length की dimension 2 है यहाँ पर length की dimension 1 है इसलिए आप इसको add नहीं कर सकते है नहीं करते हुए अब दूसरी बात जो है जो statement में लिखी हुई है वो मैं आपको बता देता हूँ कि दूसरी बात क्या है कि in any physical equation अगर कोई physical equation dimensionally correct है तो उस physical equation में हर term की dimension सेम होगी जैसे मानके चलो रिखा है a equal to b plus c so you can say dimension of a equal to dimension of b equal to dimension of c समझ मैं है अगर आपके पास कोई physical equation लिखा हुआ है अगर वो dimensionally correct है तो उसके each term की dimension equal आएंगी हाँ सर येस इसको बोलते हैं हम dimension के लिए homogeneity principle ठीक अब देखते हैं next सर जैसे की वी प्लस यू बिल्कुल मैं उसी को बताने जा रहा हूँ एक्जैक्ली उसी को मैं बता रहा हूँ देखे कि principle of homogeneity का मतलब क्या होता है अगर आपके पास कोई physical equation लिखी हुई है वी equal to u plus 80 लिखी हुई है अगर आपके पास कोई physical equation लिखी हुई है v equal to u plus 80 अगर मैं इसको dimensionally इसको view करूँ तो dimension of v should be equal to dimension of u should be equal to dimension of a into t अब यदी मैं v की dimension देखता हूँ as it is velocity so velocity की dimension lt की power minus 1 u की dimension again u lt की power minus 1 यस और नो yes sir acceleration is equal to l2t to power minus 2 into t to 2 minus 2 और एक पावर प्लस होगी कितना होगया अगें lt की power minus 1 yes or no yes so in each term of any physical equation the dimension will be same हर term की dimension सेम होगी समझ में आगया yes sir तो इससे एक बहुत बड़ी बात समझ में आगया है क्या कर सकते हो किसी भी physical equation के बारे में आप पता लगा सकते हो कि वो physical equation सही है या गलत है सही है या गलत गलत है हाँ क्योंकि अगर कोई physical equation यह भी सही होगा तो उसके हर term की dimension सेम होनी पड़ेगी नहीं है सर एसे इकोल टू टू यू टी प्लस हाफ एटी स्क्वार की dimension देख लेते हैं स की dimension इस इकोल टू लेंथ एस इस प्लेस्मेंट यस और नो यह सर एल यू टी की dimension लिखेंगे यू इकोल टू होता है यू मतलब initial velocity एल टी की पावर माइनस वन और टी फाट टाइम यास जिब यू अर टी की पावर माइनस टू आगे टी का स्क्वार मतलब टी की पावर टू माइनस टू से प्लस टू कैंसल केबल क्या बच गया यह भी यह भी यह भी यह भी यह क्लियर है येस सर नोट कर लो तो बच्चों अब बात करते हैं की डाइमेंशनल रेक्वेशन का होमोजेंटी प्रिंसेपल जो हमने पढ़ लिया application of dimensions अब dimensions का यूस क्या है है ना dimensions आप जा चुके हैं जानते है dimensions क्या होती है power होती है चलिए पढ़िये application of dimensions बिल्कुल सही, मैंने आपको एक्स्रेइन किया है कि किसी फिजिकल एक्वेशन को चेक करने के लिए आप डैमेंशनल एनलेसिस के प्रिंस्पल का यूज कर सकते हैं, जे अभी मैंने बताया है, यस और नौ? बिल्कुल सही, देखिए, वन सिस्टम आफ यूनिट को अनादर सिस्टम आफ यूनिट में आप कनवर्क कर सकते हैं, with the help of डैमेंशनल फॉर्मूला, अब मैं आपको एक बहुत अच्छा क्वेशन करा रहा हूं, जो आपकी एक्जाम में आता है, ठीक है न, यस, लिखिए, कनवर्ट, कनवर्ट, जूल, इन्टू, अर्ग, अब बता देता हूं, जूल क्या है, जूल जो है, जूल जो है, वो वर्क की ऐसा यूनिट है, और जो अर्ग है, ये वर्क की, CGS यूनिट है, अब दो तरीके हैं इसके, कनवर्ट करने की, एक यूजिंग दा यूनिट, यूनिट का इस्तमाल करके, और दूसरा है, यूजिंग डैमेंशनल फॉर्मूला, चाहे आप इसको डैमेंशनल फॉर्मूला बोले, चाहे इसको कोई डैमेंशनल एनलेसिस बोले, बात ये की है, कुछ लोग इसको डैमेंशनल फॉर्मूला का यूजिंग करके बोलते हैं, कुछ इसको डैमेंशनल एनलेसिस का यूजिंग करके बोलते हैं, अब यूनिट का इस्तमाल करके आप convert करते हैं तो देखो कैसे convert करते हो वर्क की unit होती है Joule Yes or No? Yes Sir और Joule का मतलब होता है Yes Sir Joule का मतलब होता है Newton meter Newton meter क्योंकि वर्क का formula होता है force into distance तो force के बदले Newton और distance के बदले Newton meter force into displacement Newton meter Newton मतलब kilogram meter per second square और एक meter ये तो कुल मिलाके बन गया kilogram meter square per second square Yes or No? Yes Sir अब आईए convert करते हैं इसको directly हम CGS में So 1 kilogram equal to 1000 gram हुआ की नहीं हुआ हाँ Sir 1 meter equal to 100 centimeter का square Yes Sir और CGS में second तो second नहीं होता है तो ये हो गया 1000 gram multiply by one four zero हो गए centimeter square second square clear हुआ clear हुआ clear हुआ 3 zero ये है 4 zero ये है total कित्ते हो गए 7 zeros हो गए So 10 to the power 7 Yes Sir gram centimeter square per second square ये सारा मैटर CGS में है इसको बोलते है arg clear हुआ so क्या कहेंगे कि 1 joule equal to 10 की power 7 arg ये हमने कैसे कनवर्ट किया बिटा using unit Now मैं दूसरा तरीक आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से हम dimensional analysis को यूज करते हुए हम convert कर सकते है आईए देखे So हमारे पास है हम जानना चाहते है 1 joule equal to how much arg Okay ready Yes sir Physical quantity की conversion का formula होता है N1 U1 equal to N2 U2 ठीक N1 U1 equal to N2 U2 Yes sir यह फस्ट सिस्टम और यह सेकंड सिस्टम N1 मतलब magnitude in फस्ट सिस्टम So कितना है बिटा 1 Yes sir और unit मतलब dimensional formula यह उस कर दीजे Yes sir And we want to know N2 और second unit में dimensional formula वही रहेगा क्योंकि work इधर है तो इधर भी work रहेगा है यह ना अच्छा मतलब सिर्फ magnitude चेंज हो बिल्कुल अब देखो ना जैसे कि मैंने आपसे कहा 1 km equal to 1000 m तो 1 km क्या length है ना हाँ sir और meter भी क्या है length है कि यह लिए numerics change हो रहे है यह स्टम जैसे मैंने का 1 m equal to 100 cm yes sir तो भाई यह SI है यह CGS है यह N1 यह U1 यह N2 और यह है U2 clear हुआ yes sir overall quantity तो same है ना और left में length है तो right में भी क्या है length so N2 M2 L2 की power 2 T2 की power minus 2 बूली यह S की नो yes sir now N2 हमें निकालना है so N2 इसके नीचे चला गया तो यह बन गया M1 upon M2 यह बन गया M1 upon L2 2 का power 2 यह बन गया T1 upon T2 का power minus 2 बूली clear है yes sir इदर का मामला किसमें है CGS में है CGS में 1 upon 1 upon 1 gram 1 meter में कितने centimeter 100 upon 100 1 centimeter और 1 second से 1 second cancel यह आ गया M2 भ्यान से देखो gram से gram cancel centimeter से centimeter cancel 3 zeros यह है और square लगा है तो 10 की power 4 zeros हो जाएंगे मतलब 10 की power 3 into 10 की power 4 equals to N2 so N2 equals to 10 की power 7 आया की नहीं आया 10 की power 3 यह सर आया इस तरीके से हमें पता चल गया की 1 जूल में कितने अर्ग होते हैं 10 की power 7 अर्ग होते हैं clear हो गया जी सर यह सर चली तो screenshot लीजिए फरस्ट पार्ट का लेलिया सर और यह सेकेंड पार्ट का लेलिया सर तो बिटा यह इस तरीके से हम एक फिजिकल कॉंटिटी के एक सिस्टम को दूसरे सिस्टम में कनवर्ट कर सकते हैं अभी कॉस्टन साएंगे ओके? यह सर तो सेकेंड वाला क्लियर हो गया बार्ट तो चेंड फिजिकल कॉंटिटी यह इसका कॉस्टन आपके स्कूल एक्जाम में 101% आएगा तो अप्टेन रिलेशन बिट्वीन डिफिरेंट फिजिकल कॉंटिटीज ठीक है? मतलब एक तरीके से यह कह लो कि रिलेशन इस्टेबलेश करना मतलब फॉर्मूला इस्टेबलेश करना एक मिनट एकॉल टू टैन की पावर थ्री सेंटिमेटर क्यूबिक यह ना? जी सर तो बटना देखिए यह लीटर क्या है यहाँ पर? वॉल्यूम की यूनिट यह वॉल्यूम है सेंटिमेटर क्यूबिक किसकी यूनिट है? वॉल्यूम की यूनिट है? लेंध की अच्छ सेंटीमेटर क्यूबिक है ना अकेला नहीं है तो अभी रिलेशन इस्टैबलिश कराने की इस लाइन का मतलब यह नहीं है कि आप सेम कॉंटिटी में रिलेशन इस्टैबलिश कराओ अलग अलग फिजिकल कॉंटिटीज में आपको मैं रिलेशन बहुंगा ठीक है तो इस पर हम घंघूर निमेरिकल करने वाले हैं और यह निमेरिकल आपके एक्जाम में भी आएंगे तो थोड़ा सा वक्त कीजिए अभी दीजिए वक्त इसके बाद हम निमेरिकल पे आएंगे पे इसलीए अब आते हैं बच्चो हम सिगनिफिकेंट फिगर्स पर अगला टापिक है इस इसको विकलाबन स्किप कर रहे हैं किस चीज को स्किप कर दें जो रिलेशिन बीटीव इसका मैं निमेरीकल कर वाँगा इसके छैसाद अच्छे निमेरीकल कर वाँगा नेस्ट जो मेरी स्लाइड बनीगी वो इसी पर बनीगी ओके तो प्रतें सिगनिफिकंट फिकर्स पढ़ो बिटा सिगनिफेंट फिरे in the measured value of a physical quantity the number of digits about the correctness of which we are sure plus the next doubtful digit are called the significant figures in the measured value of a physical quantity the number of digits about the correctness of which we are sure कुछ digit वहां तक जिन के लिए हम sure है साथी साथ plus the next doubtful digit और उसके बाद का अगला doubtful digit इन सभी संख्याओं को गिन करके जो हम नंबर बताते हैं वो कहलाता है significant figures कुछ आया समझ में? नहीं जहर नहीं आया भी example दोंगा तो समझ में आ जाएगा जैसे मैं कोई physical measurement करता हूँ और physical measurement में मैंने लिखा कि मेरे एक कपड़ा काटा है मैंने लिखा 1.5 meter अब 1.5 meter में और यदि मैं इसको बढ़ा हूँ तो 1.52 बताओ उपर वाला exact है कि नीचे वाला exact है? उपर वाला गलत तो नीचे वाला है अच्छा उपर वाला नहीं है इसलिए नीचे वाला है ऐसे बोल दोगी नहीं सर उपर वाला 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 round off है उसका उपर वाला round off है इसलिए exact नहीं हुआ न वही तुम्हें कह रहा हूँ उपर वाला round off है अच्छा round off exact नहीं होता है yes or no yes sir civil line से आपका घर देड़ किलो मेटर है यह approach है कि exact है approach है यह approach है यह हो सकता है one point five two three seven इतना कुछ हो हाँ सर्ट कितने डिजट आपके बन रहे है one two three four five बन रहे हैं हाँ सर्ट येस सर्ट इतने ज्यादा डिजट आंगे लोगे उतना ज्यादा measurement आपका precise होगा accurate होगा yes or no तो significant figures यही होते हैं जो मापन की अथार्थता को exactness को दिखाते हैं कि measurement कितना exact किया गया है clear अच्छा येस तो in the measured value of a physical quantity the number of digits about the correctness of which we are sure plus the next doubtful digit are called significant figures इसका में एक छोटा सा practical example आपको लेता हूँ है बिटा घर से आप निकले पिज़ा खाने के लिए कितने रुपए जीप में लेके जाओगे 20 रुपए येस सर नहीं सर पता है आपको कि 20 रुपए में पिज़ा नहीं मिलने वाला बोली yes or no हाँ सर तो उतने पैसे आप ज़्यादा लेकर के चलोगे है न हम तो ऐसी ही किसी मेजरमेंट को एक्यूरेटली फिजिकल वैल्यू के फिजिकल कॉंटिटी के मेजरमेंट को एक्यूरेटली बताने के लिए एक एक प्यूर डिजिट शूर मेजरमेंट डिजिट के नंबर की और थोड़े से डाउटफुल डिजिट की जरूद पड़ती है उनको टोटल करने पर जही नंबर आता है उसको बोलते हैं हम सिगनिफिकेंट फिगर समझ मैं अब कैसे करते हैं सिगनिफिकेंट डिजिट को फाउंड रूल्स फार फाउंड सिगनिफिकेंट फिगर यह सिगनिफिकेंट डिजिट दोनों एक ही चीज है पड़ो बेटा नों जिडिजिट उसन सिगनिफिकेंट फिगर इस एक्साम्पल 4-3-6-2-3-2-3-2-2-3-4-4-3-6-2-3-3-3-4-3-4-3-4-3-2-4-3-4-3-3-4-3-4-3-4-4-3-4-4-4-3-4-3-4-4-4-4-3-4-4-4-4-4-3-4-4-4-4-3-4-4-3-4-4-3-4-4-4-4-4-4-5-4-3-4-4-4-4-4-4-4-2-4 प- नेक्स्ट है, all zeros occurring between non-zero digits are significant figures, example 1005 has 4 significant figures, यहाँ पे अगर 1 of 5 के बीच में, या कोई भी 2 non-zero digits के बीच में, जितने भी zeros आएंगे, उनको significant count किया जाएगा, significant figure में count किया जाएगा, clear? yes sir, clear, next पढ़ो, all zeros to the right of the last non-zero digit are not significant, example 6250 has only 3 significant figures, यह याद कर ले ना, धोके बाला point है, हमको देख करके लगेगा, 6250 में, यह चार डिजट होंगे, बट यह 3 डिजट ही count होंगे, okay, 3 significant, is it clear, but यदि decimal लगा होता, तो वो 0 भी count होता, पढ़ो, next, fourth पढ़ो, in a digit less than 1, all zeros to the right of the decimal point and to the left of the non-zero digit are not significant, example, 0.00325 has only 3 significant figures, yes, decimal के पीछे वाला तो कोई काम का नहीं है, मगर number के बीच वाले भी, इधर बीच वाले नहीं, शुरू वाले भी किसी काम के नहीं है, आगे समझ में, शुरू ये काम की नहीं होते हैं, ये decimal के बाद वाले और decimal के जस्ट पहले वाले काम के नहीं है, बट यदि ऐसा लिखा हो, एक मिनट बता रहा हूँ, बट यदि ऐसा लिखा हो, 0.030215, हाँ, अब बता हो, कितने हैं डिजट, सिग्निफिकन्ट फिगर्स कितने हैं, पाँच, 1, 2, 3, 4, 5, समझ गे ना, बट यदि लिखा हो, 0.0003125, अब कितने सिग्निफिकन्ट डिजट हैं, 4, 0.00312500, कितने सिग्निफिकन्ट डिजट हैं, 4, अच्छा, क्या सीखा भी यहां, अच्छा, नहीं सर्व, सॉरी, 6, 6 हैं, डेसिमल के बाद वाले को लिया जाता हैं ना, हाँ सर, हाँ सर, 1, 2, 3, 4, 5, राइट साइड के जो डेसिमल होते हैं, उनको काउंट किया जाता है, क्लियर, तो कितने हो गए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 3, 2, 1, 5, 00, बोलो, कितने सिग्निफिकन्ट डिजट हैं, सर, 4, 4, हाँ, अब तुम्हें समझ में आ गया, तो यह सिग्निफिकन्ट डिजट का कोट सिस्टम है, अगला, फिफ्थ पॉइंट पड़ो, अगला, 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 अब पड़ते हैं, कि सिग्निफिकन्ट फिगर का अलजेबरी कोपरेशन हम कैसे करते हैं, सिग्निफिकन्ट डिजट का अलजेबरीक ऑपरेशन, ऐसे समझो, ऐसे समझो, हर्शीका ऐसे समझो कि आपके पास 2 लेंथ की मेजर्मेंट हैं, आपने 2 कपड़े मेजर्मेंट करे हैं, एक है 4.326, बोलो कितने significant is right है? 4.326, 4 हैं, और second मेजर्मेंट में कितने significant is right है? 3, तो answer जो दोगे वो कितने significant is right में दोगे? 3 में या 4 में? नहीं. आंसर आएगा जिस डेटा में कम सिग्निफेकंट डिजिट होंगे उस फॉरम में आंसर आएगा. Clear? तो 3 सिग्निफेकंट डिजिट में आंसर आएगा. Clear? शर पर जो 4 डिजिट वाला नमर होगा, वो तो ज़ाद है accurate है बट आपको उस accuracy तक जाना है जिसमें दोनों support करें तो दूसरे वाली की accuracy support कर रही है थ्री significant digit तक और पहले वाली की support कर रही है फोर तक तो अगर आप इससे 4 की demand करोगे तो वो चिलाएगा कि मेरे पास 4 तो है नहीं मैं कहां से लाके देदू तो फिर इसकी बात इसको मालनी पड़ेगी समझ मैं आया पढ़ो in addition or subtraction in addition or subtraction in addition of the numerical values the final result should retain the least decimal place as in the various numerical values for example if L1 is equals to 4.326 meter and L2 is equals to 1.50 meter then L1 plus L2 is equals to 4.326 plus 1.50 meter which is equals to 5.826 meter बस अब रुक जाओ कितना आया 5.826 आया? यस बट इसमें कितने डिसिग्निफेंड इसर है? फोर आंसर कितने में देना है? थ्री में देना? तो अब ये 2 को पकड़ो यस सर् बोलो 2 के आँगे क्या है? हाँ शिक्स फाइब से ज़्यादा है कि नहीं है? है सर् आंसर आगया 5.8 3 और सिग्निफिकंट डिसिट कितने काउंट कर लो? 3 है ना? हाँ So here it is 3 significant digits Done So ये पहला method है significant digit का addition करने का Clear? Yes sir, clear चलिए अगला significant digit rule पढ़ते है In multiplication or division पढ़िये In multiplication or division of the numerical values The final result Should retain the least significant figures As the various numerical values Example If length L is equals to 12.5 meter And breadth B is equals to 4.125 meter Then area is equals to L into B is equals to 12.5 into 4.125 is equals to 51.5625 meter square हाँ अब ये बताओ Least significant digit कितना है Sir 3 3 अब यहाँ पर आए है 51 तो तू हो गया और 5 हो गया बोलो yes की नो हाँ इसके आंगे क्या लगा हुआ है 6 है Yes sir 6 फाइब से ज्यादा है तो 5 को कितने पर round of set कर देगा 6 पर clear हो गया अच्छा Yes sir हो गया तो least देखो least significant digit पर आ गया Least पर क्यों आ गया क्योंकि इसकी जो एक data था L जो था वो 3 significant desert का था Yes sir मतलब addition हो multiplication हो division हो subtraction हो Okay The final answer will keep the significant desert as given in the least data Yes or no Yes sir Yes sir हर्षी का round of तो आपने सुना होगा बच्पन में लगाते थे हम लोग की या 5 से बड़ा हो तो change कर दो 5 से छोटा हो तो change मत करो अब कुछ rules होते हैं खतरनाक वाले वो round of के rules सीख लो ठीक है Yes sir हमेशा वो rules नहीं लगेंगी की 5 से बड़ा हो तो change कर दो 5 से छोटा हो तो change कर दो कुछ और भी है आईए देखते हैं First पड़ो If the Yes sir If the digit be dropped is less than 5 then the preceding digit is left unchanged Example 1.54 is rounded off to 1.5 5 के आगे कितना है 4 है 4 तो क्या change होगा No sir Next point If the digit is to be dropped is greater than 5 then the preceding digit is 9 is rounded off to 2.5 बिल्कुल सही तो देख लिया 2 के बाद 4 था और 4 के बाद 5 से बड़ा था 9 जो था So previous digit 4 फाइब में कनवाट होगा Clear Yes sir पड़ो इवता If the digit to be dropped is 5 followed by the digit other than 0 then the preceding digit is raised by 1 Example 3.55 is rounded off to 3.6 अगर if the digit to be dropped is by 5 ठीक है ना और उसके बाद कोई भी नंबर है Yes sir उसके बाद आपके पास कोई भी नंबर है तो उसको आप क्या करोगे 5 से बढ़ा दोगे ठीक है ना Yes sir पतलब उसको 6 कर दोगे जो भी नंबर होगा 1 भी होगा तो भी इसको 6 कर दोगे Next If the digit प्लापए नांबर होगा ये रोल कर दो भी नंबर होगा ये रोल भी भी रोल कर दो है अगर आपके पास if the digit to be dropped 5 मतलब किसको गायब करना आपको इसको गायब करना है 5 को ड्रॉप करना है बुले यह सुनो अब प्रसीडिंग डिजिट जो है उसको देखो 5 के पहले क्या है 7 7 है या और है odd है अगर आपके पास यह odd है तो यह एक से race कर जाएगा मतलब 3.8 बन जाएगा कितना बन जाएगा 3.8 तो 3.750 पांच को देख करके और इस odd को देख करके मैंने इसको convert कर दिया किसमें 3.8 में क्लियर ये नेक्स्ट है 4.650 आपको इस 5 को ड्रॉप करना है तो 5 के पहले 6 देख आपने बुलो क्या है यह even की odd और even है तो no change answer 4.6 यह rule याद रखना है क्लियर हो गया येस सर्, येस सर्, येस सर्, ये हैं राउंड इवफ के रूल बेटा ये आपके एक्जाम में आएंगे इनको याद रख लेगा ठीक जी सर्, चलिए अब नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट होता अपना error अब अगला टॉपिक हमें स्टार्ट करने वाले हैं error तो what is error सबसे पहली बात है की error क्या है error क्या है बोलो भई कुछ idea error के बारे में गलती क्या है गलती होती है सर error तो हिंदी बता दी आपने बटा error जो होता है वो difference है जैसे आपने कोई measurement करी हाँ बिल्कुल सही बात है ना आपने कोई measurement करी है आपने कोई कपड़ा मेंजर कपड़ा नापना है बोलो yes or no yes sir तो दुकानदार के पास गए आपने का भईया theoretical value है theoretical value आपने कहा कि मुझे 2 meter कपड़ा नाप करके देदो कितने का नापके देदो हाँ sir 2 meter का 2 meter और experimentally उसने meter में लिया और उसने 1.9 meter का कपड़ा नापकर के देदिया बोले यस yes sir 1.9 बहुत close है 2k हो जाता है sir तो कितने का difference आया 2 minus 1.9 हा सर theoretical minus experimental error जो आई 2 minus 1.9 या experimental minus theoretical कहलो तो यह हो जाएगा 1.9 minus 2 बोलो यस yes sir तो कितनी की error आगई 0.1 और यह minus 0.1 बोलो हाँ yes sir अब आप क्या कहेंगे कि अरे उसने कपड़ा कम नाप दिया बोलो यह थोड़ा सा हां sir तो गलती गलती होती है तो इसलिए मैं यहां 0.1 का mode लगाता हूँ क्योंकि जब आप difference देखेंगे तो 0.1 का है तो इसलिए 0.1 का mode लगा दोगे तो answer हमेंसा क्या जाएगा प्लस में आ जाएगा 0.1 क्लियर हुआ हां sir वही तीन का चार बन गया तो difference कितने का हुआ चार माइनस तीन का mode और तीन माइनस चार का mode answer कितना आएगा 1 क्लियर हुआ इसलिए error को magnitude में लिया जाता है किस में लिया जाता है magnitude में जी हां magnitude में लेते हैं और जब हम error को magnitude में लेते हैं तो इसको हम बोलते है absolute error क्या बोलते है absolute error जी हां तो चलिए देखते हैं error के बारे में definition मैंने definition क्या बताई error की पहले उस definition pop copy में लिखले error is the difference of theoretical measurement with experimental measurement लिखलो copy में an error is a difference of theoretical measurement with experimental measurement घर से निकले hello yes sir घर से निकले टेस्ट देने के लिए यह सोच के की की पचास नमबर का करके आएंगे theoretically वहाँ पर गये 40 number का करके आए practically बोले क्या हो गया बोले 10 की गलती हो गई error 10 की निकली की निकली की निकली तो theoretical measurement किती करी थी 50 experimental कितनी कर गये 40 तो गलती कितनी हो गई 10 की सम्यमया so this is called error now read out the lack the lack in accuracy in the measurement due to the limit of accuracy or the instrument or due to any other cause is called an error the lack in accuracy शुदता की कमी किसमे measurement में due to the limit of accuracy limit of accuracy मैं लब शुदता की सीमा की वजए से हर चीज की एक सुदता की सीमा है कि तुम उसको इतने शुदतक बना सकती हो बोलो yes की नो yes sir मैंने कहा की exact 0.0002 cm की लाइन खीचो तुम बोलोगे नहीं खीच पाएंगे सर आप 2 cm की बोलो खीच देंगे सर आप 0.02 की बोलोगे मैं खीच दूँगे mm scale लेके अब आप बोलोगे सर 0.0002 की कैसे कीच पाएंगे यह तो बैक्टिरिया कसाइस हो गया yes sir so this is called limit of accuracy this is called limit of accuracy accuracy जब चोटी वाली सुई में धागा डालना पड़ता है तो बड़ी परिशानी होती है हाँ या ना हाँ sir क्योंकि limit of accuracy आजाती है और उससे भी छोटी कोई सुई मिल जाए तो हमारी बुद्धी भेल हो जाती है yes sir so the lack of accuracy in the measurement due to the limit of accuracy एक limit of accuracy भी होती ही कि भाया इससे जाद accurate तो नहीं कर पाऊंगा चाहे कुछ भी कर लो हाँ जोडता हूं yes sir मम्मी कई बार किचन में बोल देती हम तो तुम्हाँ हाँ जोडते हैं इससे अच्छा हम ना बना पाएंगे तुम्ही बना लो हाँ so that is called limit of accuracy yes sir so the lack of accuracy lacking accuracy in the measurement due to the limit of accuracy और instrument यह तो instrument भी गड़ड़ हो और due to any other cause इसमें सामने वाला गड़ड़ी कर दे हैं समझ गेर इसमें बाकी सारे unusual cause हो जाएंगे or due to any other cause is called error गलती कहीं से भी हो गलती गलती होती है ठीक अब बात करते हैं absolute error की what is absolute error the difference between true value वही जो मैंने जिसको बुला था एक theoretical value the difference between the true value and the measured value of a quantity is called absolute error very important यह line बहुत important the difference between the true value and the measured value of a quantity is called absolute error error okay अब बात आती है absolute error तो आ गई अब हमें निकालना है अगला topic है mean absolute error क्या निकालना है mean absolute error हाँ तो heading डालो copy में बड़ा मज़ा आने वाला है क्योंकि हम बताने वाले है mean absolute error क्या है yes sir चलिए डाली heading बटा yes sir okay क्या heading डाली है mean absolute error मैंने युवराज की गलती पता करने के लिए युवराज के 5 टेस्ट लिए पहले टेस्ट के marks A1 दूसरे के marks A2 थीसरे के marks A3 चौथे के marks A4 पांचवे के marks कितने A5 clear yes sir अब मैंने इनको करके यह एक measurement है टेस्ट न बोलके मैं कहूंगा युवराज को मैंने कभी कोई चीज न आपने को दी दी कि काम करो तुम यह measure मेरे को करके दिखाओ तो उसने पहला A1 cm दूसरा A2, A3, A4, A5 यह यह युवराज ने reading निकाली clear? yes sir yes sir मैंने क्या किया मैंने इन सब का mean निकाला हाँ मैंने इन सब का mean निकाला mean निकालने से मेरे को यह पता चल गई कि on an average एक true value कौन सी है तो mean equal to A1 plus A2 plus A3 plus A4 plus A5 upon 5 बुलिए ऐसो नो yes sir यह mean आ गया ठीक है ना yes sir यह mean आ गया अब मैं अलग-अलग error निकाल रहा हूं मतलब यह centralized data है इसको मैं AM बोल देता हूं अब मैं पहली error निकालता हूं तो पहली error equal to mean error minus first data first data की error central data से this is equal to delta A1 clear yes sir पहली गलती mean में से दूसरे data की value minus किया mean में से तीसरे data को minus किया am minus A3 mean में से पांचवे data को minus किया am minus A5 delta A5 बोलो yes or no yes sir गलती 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 5 भी गलती इन सारी गलतीयों का mean ले लिया delta A1 plus delta A2 plus delta A3 plus delta A4 plus delta A5 सारी गलती का mean ले लेकर के average लेकर के उनको पांच से डिवाइड करके yes sir yes or no yes sir क्या था ये सारे क्या थे ये absolute error क्या थे ये absolute error absolute error का जो mean कहलाएगा वो कहलाएगा mean absolute error समझ में आया okay yes sir आई ये रिखते है पढ़ो if if A1 A2 A3 up to An are the measured values of any quantity A in an experiment performed n times then the arithmetic mean of these values is called the true value am of the quantity am equals to A1 सबसे पहले मैंने true value सबको add करके divided by जितने data थे उनको n कर दिया बुलो clear अब इसके बार मैंने absolute error निकालना शुरू किया delta A1 मतलब पहले data की error equal to mean error minus A1 yes sir clear ना yes sir second error equal to mean error minus A2 third error am minus an done ये सारे के सारे क्या आ चुके हैं ये आ चुके हैं absolute error अब इन सबी absolute error का जो mean होता है इनको हम बोलते है mean absolute error clear error error yes sir clear क्या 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 बहुत सही है है yes sir आपने A के measurement में पहली गलती कर दी delta A आपने B के measurement में भी गलती कर दी delta B तो दोनों के measurement में जो गलती निकलेगी निकलेगी हम उसमें दोनों की गलतीयों का influence होगा की नहीं होगा होगा sir मतलब अगर A में गलती करी है B में गलती करी है तो Z में गलती आएगी की नहीं आएगी तो delta Z equal to delta A plus delta B गलती प्लस गलती equal to बड़ी गलती पढ़िए Error in addition or subtraction Error in addition or subtraction Let X equal to A plus B or X equal to A minus B If the measured values of two quantities A and B are A plus minus delta A and B plus minus delta B then maximum absolute error in their addition or subtraction is equals to delta X is equals to plus minus of delta A plus delta B तो maximum error delta X क्योंकि यहाँ पे मैंने X लिया था X की गलती equal to delta A plus delta दोनों को add करें delta A plus delta B करके बाहर plus या minus minus क्योंकि अगर दोनों में तुमने forward गलती करी है तो दोनों add हो जाएंगी हाँ और दोनों में backward गलती करी है तो दोनों में add हो जाएंगी मगर sign negative का आएगा समझो कैसे हाँ पहला कपड़ा भी ज़्यादा काड़ दिया गलती से हाँ दूसरा कपड़ा भी ज़्यादा काड़ दिया गलती से गलती से पहले में नीगेटिव बाली एरर नीगेटिव लाया है, तो इसलिए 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 प्लस माइनस दोनों लगा है, clear? जलो आँगे चलते है Error in Multiplication or Division पिटा, Multiplication or Division में हम Relative Error Count करते हैं कौन सी Error Count करते हैं? Relative Error चलो, पढ़ो, Error Error in Multiplication or Division Let X equal to A into B और X equal to Sir, X equal to AXB और X equal to A divided by B AXB नहीं है, A multiplied by B और X equal to A divided by B First case आप multiplication कले रहे हो Second case division कले रहे हो Yes, Sir If the measured values of A and B are A plus minus delta A and B plus minus delta B then maximum relative error is equal to delta X by X is equal to plus minus of delta A by A plus delta B by B ठीक है? Yes, Sir ठीक है, बेटा? Formula note कर लो, ये Relative Error का Multiplication Error में Maximum Relative Error का होता है Multiplication or Division में Delta A by A plus delta B by B Yes, Sir मतलब multiplication हो ये Division हो, Error क्या होंगी? Add होंगी और कौन सी Error? Relative Error Yes, एक चीज में आपको और बता रहा हो यहां पर हरशी का Yes, Sir जो यहां पर लिखी नहीं है वो Error में आपको और बता देता हूँ Power वाली Error अगर आपके पास कोई quantity है Z equal to A की पावर N ठीक है? Yes, Sir Z equal to A की पावर N और हर बार के जैसे measured value क्या होती है? A plus delta minus A ठीक है न? Yes, Sir The measured value of A and V are A plus delta minus A मतलब A क्या है? Mean value और delta A क्या है? Mean Absolute Error अभी मैंने इसको उपर लिखना आपको बताया था कि लिखते कैसे हैं ये देखो यहाँ पर बताया था मैंने हाँ, Sir, बताया था Yes, this is delta A और ये A mean value होती है तो इसको लिखते ऐसे हैं Yes, Sir तो काम की बात करते हैं कि Z equal to A की पावर N है तो relative error Z की कैसे निकली के बेटा delta Z upon Z equal to बेटा N उचल करके नीचे आजाता है N delta A upon A Note कर लो Neat में इससे कई बार question आए है धुआधार आख मुंद के question आए हैं इससे नीच पे delta Z upon Z equal to N times delta A upon A ठीक है Yes, Sir चलिए तो ये यहाँ पे हमारा unit and measurement का पूरा का पूरा topic theoretical topic यहाँ पे पूरा होता है खतम, Sir जी हाँ, यहाँ यहाँ पे unit and measurement हमारा पूरा हो जाता है अब इसके बाद हमारी cable बची हुई है practice जी, Sir तो चलिए करते हैं practice ठीक है, error समझ में आगी बट अच्छे से जी, Sir, आगया addition वाली error के formula लिख लिए हाँ, Sir subtraction का लिख लिए addition का बिटाई यह सामने लिखा हुए delta x equal to delta a plus delta b यह, Sir, एक minute यह sheet है ना भी टाप के पास group में डली हुई है हाँ, Sir, है इसलिए नहीं लिखे थे हाँ, कोई बात नहीं, तो इसको बाद में लिख लिए ना, लिख लिया मतलब आपने पढ़ लिए इसलिए, सबसे पहले बात करेंगे physical quantities क्या होती है, बताइए अपने शब्दों में physical quantities are the quantities that can be measured and which prove the laws of physics exactly, बिल्कुल से, all quantities that can be measured and which are used to explain the laws of physics है ना, और बताए था मैंने कौन-कौन सी होती है length time physical में दो होती है, एक होती है, अपने पास fundamental physical quantity ठीक है, यस, और physics में हम करते क्या है, हम different physical quantities का relation पढ़ते हैं, और अभी आने वाले समय में, जो आपने हम से पूचा था कि sir, different physical quantities में relationship कैसे बना होगे, don't worry थोड़े देर में मैं आपको different physical quantities में relationship बनाना भी सिखाने वाला हूँ, done? what is measurement sir, sir, measurement comparison होता है, किसी भी physical quantities का एक standard के साथ, very good, बौर अच्छी देपिनिशन, it's a comparison of a given physical quantity with a standard physical quantity with standard physical quantity of same type and that type is called unit unit, next what is unit sir, एक जो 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 जितने भी physical quantities होते है, वो वो सब जो measure करी जाते है, एक standard magnitude के साथ measure करी जाते है, उनियु उन्हीं अन्हीं नियुआत्यून जे़ा रिजूची पन यूनिटेटा है, sir exactly all the physical quantities measured with respect to the standard magnitude of the same physical quantity and these standards are called unit, okay standard are like unit, second meter kilogram, yes sir, now मैं आपको standard याने कि units की kuch property बताई थी बताओ क्या है units की property हाँ, सr सर पहली तो वो easily reproducible होनी चाहिए available होनी चाहिए और बदलने वाले होनी चाहिए कि बिल्कुल नहीं ऌैं सरी और भीन इस टॉप वासूं ले जा डोब। निख आंड ना, न डिशुड़ गींड कि शुड़ भी इन वेरिय के इन वेरियबल, वें रहे होँ क्यूत मख वाल जोडेज यह ऐलोग P리े लोग पहुशान हो रहे हैं न? ना सर हाँ सेट आफ फंडमेंटल कॉंटिटीज तो SI ने सिस्टम अफ इंटरनेशनल यूनिट्स ने कुछ फंडमेंटल कॉंटीज का सेट दिया था 7 कितनी थी 7 कितनी थी 7 7 फंडमेंटल कॉंटिटीज हैं जिनके नोटेशन्स आपके सामने दिये गए है SI में नोटेशन ये है CGS में नोटेशन ये है और ये इनके डाइमेंशनल डाइमेंशनल नोटेशन है ये अच्छी बात आगई चलिए दिखते है मास की SI यूनिट किलो ग्राम है और CGS यूनिट क्या है, ग्राम, लेंथ की SI unit, लेंथ की SI unit क्या है, मेंटर, और CGS unit, सेंटी मेंटर, सेंटी मेंटर, dimensional symbol L, और dimensional symbol क्या है, L, अगला time के लिए second है, dimensional symbol T है, येस सर्थ, टेंप्रेचर की SI unit क्या है, Kelvin, टेंप्रेचर की SI unit Kelvin, और unit जोब की है, CGS unit degree Celsius, और notation देखू टेंप्रेचर का थीटा, थीटा, येस सर्, येस सर्, Current की SI unit ampere, CGS unit का भी symbol ampere है, बस, बाकी luminous intensity का candela, और amount of substance का mole आप जानते हैं, जी सर, physical quantity मैंने बताया थे कि कुछ standard prototype and standard definition defined है, उनको आप ऐसे का वैसे ही याद करते हो, जैसे for example, मैंने बताया था, what is mass, what is one kilogram, तो मैंने बताया था कि एक iridium और platinum का बड़ा हुआ cylinder, जो कि International Bureau of Weight and Measurement में रखा हुआ है, उसका जो weight है, वो कित्ते kilogram है, वन किलोग्राम, वन किलोग्राम, बिल्कुल सही, और ये आपके बाकी definitions हैं, जिनको आपको याद करना है, बन जाएंगे न, जिस, इस सर, इनका कुछ कर नहीं सकते हैं, इनको बस आप ऐसे देख करके as a reference, मन में ध्यान रखिए, है न, learning वाला point है, चलिए, अब supplementary unit कौन रखिए, स्रिक दोटी ऑन, तर आक अंगे जो अंगे उनका का आप, जो आवी और ती या का इनको एंगे जो ओन कौन दौन करता है, तो सवाला砂, थल्जिस, न, जिस, मही ते आपके बदो, आपके, दो, याके में बंदो, या वो थGO ती रदीसा, आपके, तो आवर बिभ can be expressed in the terms of fundamental physical quantities are called derived physical quantities बताया था मैंने ऐसी physical quantities जिनको आफ fundamental quantities के तम में express कर सकते हो उनको हम derived physical quantities बोलते हैं या मेंचिन क्या होती हैं सब्सक्राइब होती है वेरी गुड़ पावर के तो उन्हीं का नाम है exponent है ना किसकी पावर होती बेस क्वांटिटी की आस बेस क्वांटिटी दफावर exponent of a base quantity that enters into expression of a physical quantity is called dimension of the quantity at that base मतलब जो कुल मिला कर कि जब आप dimensional formula लिखते हैं तो dimensional formula लिखते समय जो fundamental physical quantities के उपर यह fundamental physical quantities के उपर जो पावर आती हैं उनको हम dimension बोलते हैं yes dimension formula force का ml t to the power minus 2 करवा दिया है yes energy का भी करवा दिया है सब कुछ clear है यह dimensional equation yes better dimension formula मैंने बताया आपको अम मैं बताता हूं dimensional equation whenever the dimension of a physical quantity is equated with the with the dimensional formula we get dimensional equation अभी हम बनाएंगे dimensional equation तब आप देखियेगा किस तरीके से हम equate करेंगे when the dimensions of the physical quantity equated with the dimensional formula we get dimensional equation तो अभी मैं जब अभी अपको dimensional equation बना के रिखाऊंगा yes principle of homogeneity according to this principle we can multiply physical quantities with same or different dimensional formula formula at our convenience however no such rule applies to addition and subtraction there only like physical quantities can be added or subtracted example if p plus q is equal to p and q both represent same physical quantity तो मैंने बता आपको कि cable same physical quantity को ही add किया जा सकता है multiplication division करके आप नई quantities बना सकते हो but addition subtraction के लिए same physical quantity यूज करोगे ठीक है yes sir चलो अगला question देखे calculate the dimensional formula of energy from the equation half mv square चलो बनाओ बिटा अच्छा ये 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 जो लिखा बिटा देखो इधर पी ये वाला का box के अंदर e 1 upon 2 constant ये constant की कोई dimension नहीं होती हाँ m small m की dimension कितनी होगी mass और velocity की dimension क्या होगी length upon time time का whole square ये sir बन देखा और ये-अ-दे इस कहलाता रिते dimensional equation ये जो लिखा हुआ ना this structure is called dimensional equation और ये क्या कहलाता है यह कहलाता है इसको बोलते हैं फिजिकल एक्वेशन और जो नीचे लिखाा उसको बोलते हैं दैमेंशनल एक्वेशन yes sir done बहुत बढ़िया done sir चली अगला क्वेशन illustration no. 2 पढ़िये kinetic energy kinetic energy of a particle moving along elliptical trajectory is given by k is equals to as square where s is the distance travelled by the particle determine dimensions of a हाँ बहुत बढ़िया शानदार question चलो बिटा क्या कह रहा है कह रहा है कि किसी particle की elliptical trajectory का कार्डिक्रिक इनर्जी का equation दिया गया है k is equal to as square बो yes यानो yes sir अब rule क्या होता है कि अगर आपके पास कोई dimensionally correct physical equation है तो left hand की dimension is equal to right hand की direction yes or no yes sir now case kinetic energy you know kinetic energy का dimension formula ml2t की power minus 2 हाई याना yes sir a का पता नहीं है s का मतलब l मतलब l का square yes or no yes sir a को रोक लीजिए l को नीचे जाने दीजिए ml2 की power minus 2 and here l का square box के अंदर l square से l square cancel answer a equals to mt की power minus 2 yes sir clear हाँ sir note कर लो ये use है मतलब unknown कोई quantity है तो उसके dimension पता लगा सकते हो yes sir with the help of dimensional analysis yes sir analysis clear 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 yes sir clear yes sir clear ओके चलो अगला question करो फिर एक मिना अगला question कौन सा करवा हूं तो मैं wait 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 बेटा illustration ये वाला छोड़ दो अभी ये due कर दो due कर दो ये वाला करो illustration next okay the distance covered by particle is going in time t is going by x equal to a plus b t plus c t square plus d t cube just a b c and d find the dimensions of a b c and d and a b c d चलो सबकी dimension find करो बनेगा yes sir sir try करते है हाँ बुलो sir try कर सकते है बिल्कुल try कर नहीं है जी sir कर दो नहीं है जी सबक्ट byisinा सब करनल चलिए देखते हैं इसको कैसे करेंगे जी सर देखो बटा एक्स एक्वल टू ए प्लस बी टी प्लस सी टी स्क्वाइर प्लस डी टी क्यों है जी सर डाइमेंशनल एनलेसिस का सिधान्त कहता है कि इच टर्म की डाइमेंशन एक्वल होंगी कि जान सहब दिखने सर आइमेंशन एक्वल ट्रम की डाइमेंशन एक्वल टाइमेंशन इकवल्स टो एल की डाइमेंशन दो पहला अंसर आगया है एक्वलस टो एल्ट बोलो यस ओ उन्ट second term से compare करते हैं second term से है dimension of x equals to dimension of bt x is a displacement so x will be l b unknown है t मतलब for time t नीचे चला जाएगा so l upon t equals to b means b equals to l t की power minus 1 b का dimension l की t की power minus 1 third point yes x की dimension is equal to ct square x upon t square का dimension equals to c का dimension so c का dimension equals to dimension जमनेगा length upon t की power minus 2 so box c equal to l t की power minus 2 done yes clear clear बिटा clear है हाँ sir clear है x equals to d t cube x equals to length है इसका d का पता नहीं this is time cube so d का dimension equals to length upon time का power 3 is it clear is it clear yes sir clear okay so चले चेक करते हैं सभी हम answers yes we have the answers a की dimension L b की dimension L T की power minus 1 C की dimension L T की power minus 2 and T की power dimension L T की power minus 3 clear? yes sir okay okay now next topic use of dimensional analysis मने बताया था की की तू कन वर्जन one physical quantity from one system to another system of unit one system of unit to another clear? yes sir yes it is based it is based on the fact that numerical value into unit is equals to constant so on changing unit numerical value will also get change if N1 and N2 are numerical values of a given physical quantity and U1 and U2 be the units respectively in two different system of units then N1 U1 is equals to N2 U2 so N2 equal to N1 N2 equal to N1 M1 by M2 power A L1 by N2 की power B और T1 by T2 की power C बिल्कुल सही चलो अब इस पर एक base question हो जाए वैसे मैंने आपको एक convert कराया था है ना? yes sir हाँ अब इसको हम convert करने जा रहे हैं चलिए question क्या है young modulus of steel is 19 into 10 की power 10 newton per meter square ठीक है? yes sir ये किस सिस्टम में बेसा SI में है किस में है? SI में express it in 9 cm मतलब किस में convert करना है बिटा? CGS में here 9 is the CGS unit of the force clear? yes sir चलो मतलब newton per meter square पे निशाना लगाओ newton per meter square जो unit है वो किसकी है? coefficient of elasticity या young modulus की है अब young modulus की unit आपको यह नी पता हो बिटा तो ml की power minus 1 t की power minus 2 ये होती है ठीक है? बट बिटा अब इसको ले करके आपको use करना है जो मैंने आपको सिखाया था n1 u1 equal to n2 u2 ठीक है? तो कैसे use करते हैं चलो इसको ले करके मैं आपको बना देता हूँ n1 u1 equal to n2 u2 u2 चलिए मान लेते हैं कि हमारे पास जो है ये unit wise one amount का है this is m1 l1 की पावर माइनस 1 t1 की पावर माइनस 2 agree? this is m2 यहां पे n2 आजाएगा l2 की पावर माइनस 1 t2 की पावर माइनस 2 clear? yes sir clear now n2 equals to 1 by m1 upon m2 l1 upon l2 की होल पावर माइनस 1 माइनस 1 दो नो की बुलो yes or no? yes sir and t1 upon t2 की होल पावर माइनस 2 box लगा दो yes sir चलिए अब देखी ये unit चलेगा और हमें convert करना है तो m1 की इसमें si में है तो m1 कितना रहा होगा उपर 1 kg और ये कितना रहा होगा cgs वाला 1 g power कितनी है 1 l1 कितना होगा 1 meter ये कितना होगा 1 cm power कितनी है – 1 और t1 कितना होगा 1 second और ये भी कितना होगा 1 second, power कितनी है, minus 2, equals to N2, clear, minus 2, yes sir, clear, 1 kilogram equal to 1000 gram, और यहां भी 1 gram है, gram से gram, cancel, power 1, cancel, 1 meter equal to 100 centimeter, और 100 centimeter के नीचे 1 centimeter है, power minus 1 centimeter, centimeter cancel, यह तो पहले ही cancel हो गया, तो equal to आ गया, N2, clear, 1000 की पावर 1 मतलब 1000, और 100 की पावर minus 1 मतलब 1 upon 100, N2, clear, yes sir, 2, 0, cancel, 2, 0, cancel हो गया, N2 equals to कितना आ गया, 10 आ गया, कितना आ गया, मतलब SI system से, CGS system में जाते हो, तो कितने का conversion आता है, 10 का, मतलब आपके पास, जो SI system में, 1 newton per meter square था, gamma की unit, इसकी unit, वो 9 per centimeter square में कितने में convert हो जाती है, 10 में, तो आपके पास total कितने थे यहाँ पर, यंग मॉडलस कितना था, 19 into 10 की power 10, 10 newton per meter square, अब इसको यदि 9 per centimeter square में convert करोगे, तो कितने का multiply करना पड़ेगा, 10 का, तो 19 into 10 की power 11 हो जाएगा की नहीं होगा, तो यह आग्या, तो एक physical unit को, दूसरे unit में, हम बड़े प्यार से convert कर सकते हैं, आई बास समझ में, चलिए तो हो जाए question, यह question बहुत important है, ठीक है ना, यह सर, चलिए, ओके, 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 how many points, equal to one points, जूली, एसा unit of viscosity, चलिए, अग्ला वर्शन बहुत प्यारा है, बहुत ही प्यारा है, दिमेंशनल फॉर्मूला ओफ विस्कोसिटी अफ फ्लूड, is Nita equals to M की पावर 1, L की पावर माइनस 1, T की पावर माइनस 1, clear? यह सर, अब कह रहा है, कि how many points, points क्या है, coefficient of viscosity का, viscosity की CGS unit, is equal to one points, is equal to, one points, उल्लू बनाने की कोशिश कर रहा है, सीरी सीरी बात पूछ रहा है, कि एक पावर में कितने points होते हैं, पकी बात, तो भाई, इतना ज़्यादा लिखने की जरूरत कुछ नहीं है, केवल डाइमेंशनल फॉर्मूले को पकड़ो, और SI से CGS में कनवर्ट करो, समझ गए? N1, U1, equal to N2, U2, इधर वाला points है, इधर वाला points हो लिए है, बुलो यह सुनो, points का कितना amount दिया है, N1 दिया है, वन यूनिट, अब यूनिट लगाते हैं बटा, तो यूनिट में है M1, L1 की पावर माइनस 1, T की पावर माइनस 1, बुली यह सुनो, यह सुनिट लगाते हैं, उनने यूनिट पता है, मलब amplitude नहीं पता है, कितना है, numerics नहीं पता है, उसका magnitude, यह सुनिट यहीं चलेगी, बस denominations बदल जाएंगे, M2, L2 की पावर माइनस 1, T की पावर माइनस 2, T की पावर माइनस 1, बुलो यह सुनो, CGS में यह सेकेंड होता है, यह भी सेकेंड होता है, शुरू में ही काट दो, अब इसके नीचे लिया, 1 तो बाहर है यह, M1 के नीचे कितना आगया, M2, L1 के नीचे कितना आगया, L2, और इनकी पावर की है, माइनस 1, और इसकी पावर है 1, बुली यह सुनो, 1 किलो ग्राम इकॉल टू, 1000 ग्राम, यह उपर वाला किलो ग्राम था, क्योंकि SI था, और नीचे वाला क्या है, 1 ग्राम, L1 SI में है, मतलब 1 मीटर, 1 मीटर मतलब 100 सेंटीमेटर, और L2 इधर से आया है, तो सेंटीमेटर में already है, बुले यह सुनो, ग्राम से ग्राम सेंटीमेटर सेंटीमेटर, कैंसल, 10 के पावर 3 और 2, आंसर कितना, कितने पाईजुली होते हैं कि कल तक बोलोगी क्या नहीं सब्सक्राइब तो वन प्वाईज में टैनिकी पावर फाइब पाउजली होते हैं हमने क्या गलती कर दिए अपने आपने वह प्लस ले लिया मेरा भी आंसर 10 है प्लस नहीं हाँ बिल्कुल सही करें वह जो पावर थी ऐक्षुली मैं तो यह माइनस वन थी निचे चला जागा बान थी बताओ ना बिल्कुल सही कर रही है तो आंसर कितना है बता थे रही तो देख रही है आसर रिप्ए एकर इंदेगेजुख शुल्टो कितने पाई जुली 10 पाई जुली 10 पाई जुली इस सवे ठीक है आज पीज वह उटाव गिया पाई जुली सी Kसाई मैं से थैंदन में 202104 है ना यह सर वन पाइज उली इक्वल टू टैन पाइज पाइज एसाई है और पाइज क्या है सी जी एस बहुत बढ़िया चलिए तो यह क्वेश्चन खतरनाक खतरनाक हम करते जा रहे हैं अब अगला क्वेश्चन उसी पर बेस्ट यह देखो भाई सर खतरनाक कनवर्जन दिया है एक कैलोरी में कित्ते जूल होते हैं फोर पाइंट टू जूल ठीक है फोर पाइंट टू हो गया इसका मैगनिटूड एन वन और यह हो गई इसकी यू वन अब कह रहा है यह सर विएर वन जूल इकोल टू वन किलोग्राम मेंटर स्कॉयर पर सेकंड स्कॉयर नहीं भी दिया होगा तो हम लोग जानते हैं जिसमें unit of mass equals to alpha मतलब m2 कितने kilogram है alpha kilogram मतलब जो 1 होता था वो 1 kilogram नहों करके alpha kilogram है मतलब एक नए system बना दिया है जिसमें m2 alpha kilogram है length की unit कितने meter है beta meter and the time of unit is gamma second हाँ है न तो sir मतलब dimensions alpha beta में आएगी dimension के अंदर ml हाता था वो alpha beta में आगा बिल्कुल सही तो कह रहा कि show करो की 1 calorie होता है 1 calorie मतलब इतने जूल ये इतना हो जाएगा 4.2 जूल समझ में आगा है new unit में 1 calorie मतलब आपको kul मिला के क्या निकालना है N2 निकालना है क्या निकालना है N2 आई बार समझ में ये शर्यान से देखो बन जाएगा की नहीं बनेगा बोलो हाँ सर बन जाएगा बहुत सिंपल है हाँ सर बहुत इसी है वो उसमें बस उनने नीचे टा और गामा लिख दिया है और जो पावर्ती तो उसको माइनस में आ जाएगी फिव अपवान में नीचे हाँ सर बन जाएगा अगला यूज होता है dimensional analysis का to check the dimensional correctness of a given physical relation मतलब left और right की values को check करो और यदी सभी चीजें सेम आ रही है मतलब equation dimensionally correct है वो यस की no यस सर पढ़ो it is based it is based on principle of homogeneity which states that a given physical relation is dimensionally correct if the dimensions of the various terms on either side of the relation are the same हाँ यह होता dimensional correctness का statement की अगर आपकी left और right side की dimension equal है तो वो equation true होगा वो relation true होगा next अभी यह disclaimer है चीतावनी है याद रखना इनको भूलना नहीं फश्ट पढ़ो हाँ सर powers are dimensionless second है sine theta e की power theta cos theta और log theta give dimensionless value in above expression theta is dimensionless हाँ तो बिटाई यह सब की सब dimension होती है dimensionless होती है dimensionless होती है क्योंकि theta dimensionless होता है ओके yes sir yes sir we can add or subtract quantity having same dimensions बिल्कुल सही बात है अगला question जो हम कर चुके है वही करेंगे let us check the dimensional correctness of the equation V plus V equal to U plus 80 sir कर चुके है क्यामने चेक किया इसको कर चुके है दोनों का V निकाला U निकाला initial velocity final velocity और दोनों तरफ यह equal आती है so यह dimensionally बिल्कुल correct है yes sir चलो ठीक है हो गया ना done done sir ऐसे लिखेंगे the dimensional formula for U for V for 80 is equal to same every time so यह physical relation बिल्कुल से है next question illustration as equal to U T plus half 80 square sir यह भी कर चुके है बिल्कुल से यह भी कर चुके है मतलब भी dimensionally बिल्कुल correct है और अब आ गया है जो आप पूछ रहते हैं कि sir हम relation कैसे establish करते है different physical quantities के बीच में if we know the various factors on which a physical quantity depends then we can find a relation among different factors by using principle of homogeneity अगर आपको पता है आपको जानकारी दे जाए इस question के बारे में फिर हम आगे कराते हैं यह देखिए question आपके सामने लिखा है let us find an expression for the time period of a simple pendulum यह एक simple pendulum bob आपने लटका दिया है यहां से इसको धक्का मारा यह गया ट्वीं वापस आ गया इधर गया फिर इधर आया फिर पीछे गया फिर यहां आ गया एक complete rotation को complete करने में लगा time गया वापस आया यह गया यह वापस आया इतने को लगा हुआ time के रहा था one time period आपको जानकारी दी गई है कि यह time period pendulum bob का मास पर depend करता है but you don't know which power की power मान लो आपको जानकारी दी गई है कि यह length पर depend करता है pendulum की length पर but you don't know which power आप मान लो B power से और कह रहा है कि acceleration due to gravity पर भी depend कर रहा है तो आपने मान लिया which power G की power सी जी ठीक है yes sir मतलब खुल मिला करके तीन चीजें आपने मान ली है इस equation में कि T is proportional to M की power A, T is proportional to L की power B and T is proportional to G की power C हाँ या ना येस sir अब तीनों को merge कर दिया तो ये बने गया T proportional to M की power A, L की power B, G की power C constant हटता है तो proportional आता है और proportional हटता है तो constant आता है तो मैं proportional हटाऊंगा, constant लगाऊंगा तो T is equal to K, M की power A, L की power B, G की power C बोली ये सो नो जी sir ABC की जगे कुछ लोग XYZ भी ले ले लेते हैं फिलाले यहाँ ABC ले लिया है, अच्छी बात है हाँ sir तो ABC चलने दो कुछ लोग XYZ भी ले ले लेते हैं अब चलिए लगाते हैं dimensional analysis का formula जो कहता है कि left side की dimension equal to right side की dimension बोलो हाँ हाँ sir चलिए तो dimension हो गई बढ़ गई यहाँ पे तो T की dimension सुक क्या लिख सकता हूँ मैं M की power 0, L की power 0, T की power 1 लिख सकता हूँ हाँ sir constant की कोई dimension नहीं होती है बिना कुछ बात कड़े उड़ा दू हाँ M का मतलब mass mass का symbol होता है A और power लगी हुई है A L का symbol होता है L और power लगी हुई है B yes sir G मतलब gravitational acceleration मतलब L T की power minus 2 और power लगी हुई है C पकी बात yes sir M0, L0, T की power 1 mass की power A length में दो दावेदार है एक B power ये है और एक C power ये है तो साथ में ले लिए तो length की power B plus C yes or no और time की power minus 2 C ओके yes sir क्योंकि minus 2 into C minus 2 C हाँ sir अलग-अलग कर लिया हाँ sir कर लिया अब चलिए dimension concept कहता है कि left side की dimension और right side की dimension इक को लोगी यहाँ पर mass की dimension कितनी है जीरो और यहाँ mass की dimension है A तो पहला लोजिक आ गया A equal to 0 बूलो ये सौनो yes sir दूसरा concept कह रहा है कि L की dimension 0 है और यहाँ B plus C है तो B plus C equal to 0 yes or no yes sir समाल के रखो तीसरा है यहाँ पर power कितनी है minus 1 और यहाँ पर कितनी है minus 2 C तो minus 2 C equal to minus 1 minus से minus cancel C equal to कितना हो गया 1 upon 2 okay 1 by 2 yes sir और अगर C 1 by 2 है तो equation number 2 से यहाँ से B plus C equal to 0 है तो C B equal to minus C B equal to minus C और C की value आई है 1 by 2 तो B equal to minus 1 by 2 yes or no हाँ सर clear हाँ सर clear ABC 3 तीनों आ गए जी सर आ गए अब इस formula में आ जाओ यह master equation जो हमने रोक रखा था इसको मैंने number नहीं दिया था इसको number 1 देना था तो क्या था T is equals to K L की power A नहीं M की power A था L की power B था G की power C था तो M की power A हाँ तो K M की power A A कितना आया है 0 L की power B कितना आया है minus 1 by 2 यह सर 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 यह की वेल्यू एक मिनट बेटा जी की power से ल्टी की power माइनस वन एल्टी की पावर मानस टू ठीक है B equal to minus C minus 2C हाँ यह गलती हुए है देखो बेड़ा यह गलती हुए है यहां पे minus 2C था हाँ सर और यहां पे 1 था हाँ सर यहां गलती से मैंने क्या लिग दिया minus 1 क्या लिग दिया minus 1 हाफ तो actually यह plus 1 है तो minus 2 floor equal to 1 तो c equal to minus 1 by 2 और c equal to minus 1 by 2 hoगा तो b equal to 1 by 2 तो b की जगह कितना आएगा 1 by 2 और g की जगह आएगा पावर में minus 1 by 2 clear Sum क्लियर yes sir k mass की पावर 0 हो गया 1 और हो गया l का पावर 1 by 2 मतलब अंदर रूट L और G की पावर 1 बाई 2 मतलब अंडर रूट G ठीक तो फॉर्मूला बने गया T is equal to K अंडर रूट ल बाई G यह है फिसिकल एक्वेशन ताइम में, लेंथ में और ग्रेविटेशन लेक्सेलेशन में आपने नया फॉर्मूला बना दिया अब K constant है जिसकी value laboratory में, lab में find की गई और वो आ गई 2πाई अंडर रूट ल बाई G ठीक 2πाई अंडर रूट ल बाई साब